स्टेयरकेस मिल जाती है, वास्तु के अनुसार बिल्कुल ठीक है, लेकिन स्टेयरकेस दूसरे पॉइंट पर आपकी गलत भी है। क्यों गलत है? टॉयलेट हमारा साउथ में आ रहा है, वैसे तो सही है लेकिन गलत है क्योंकि ये। तो हेलो दोस्तों, आ गया हूं मैं एक और नया नक्शा लेके आप लोगों के सामने। आप लोग यहाँ पे स्क्रीन पर देख सकते हो। और दोस्तों छोटा सा प्लॉट है, ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, सीधा मुद्दे पर आते हैं। देखते हैं आज का हमारा क्या प्लॉट साइज आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। ये देखिए 25 फीट बाई ये 30 फीट का हमारा प्लॉट है। स्क्वायर फीट में बात करें तो देखिए 750 स्क्वायर फीट रहेगा और 83.39 ये स्क्वायर यार्ड का प्लॉट रहेगा। फेसिंग की बात करें तो ये प्लॉट वेस्ट फेसिंग रहेगा, यानी कि सिर्फ फ्रंट में रोड रहेगा और यहाँ पे लेफ्ट में, बैक में और राइट में तीनों साइड में क्लाइंट की अपनी ही प्रॉपर्टी है। तो कहने का मतलब हम चारों साइड में विंडोज़ वगैरह दे सकते हैं। बात करें रिक्वायरमेंट की तो हमें इस प्लॉट का नक्शा वास्तु के अनुसार बनाना है। रिक्वायरमेंट क्या क्या है यहाँ पे देखेंगे। एक बेडरूम देना है, बेडरूम के साथ में अटैच अलमीरा यानी कि कबर्ड भी देनी है, lobby, living, open kitchen, dining area, सीढ़ियाँ और एक कॉमन टॉयलेट देना है। दोस्तों ये बात हुई हमारी रिक्वायरमेंट की। अभी मैं आपको लेके चलता हूँ प्लान पर। ये देखो दोस्तों, यहाँ पर है ये आपके सामने 25 बाई 30 में एक Ghar Ka Naksha. अब यहाँ पर दोस्तों मैं आपको इस प्लान में एक एक चीज़ समझाऊंगा, क्या चीज़ कैसे बनाई गई है और वास्तु के अनुसार गलत है या सही है। चलिए दोस्तों स्टेप बाय स्टेप ध्यान से समझिएगा, एक भी चीज़ आप लोगों को स्किप नहीं करनी है। देखिएगा सबसे पहले जैसे ही आप लोग एंट्री करने जाते हैं आपको यहाँ पर ये वरामदा मिल जाता है। वरामदे से एंटर करेंगे, यहाँ पे आपको एमडी मिल जाता है यानी कि मेन डोर। यहाँ से आप लोग घर में एंट्री करेंगे, एंट्री करते ही यहाँ पर आपको एक लॉबी मिल जाती है। लॉबी का साइज दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कितना अच्छा दिया गया है। और लॉबी में दो विंडो दी गई है, एक फ्रंट में दी गई है और एक लेफ्ट में दी गई है प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए। ये देखिए यहाँ पर सोफा सिटिंग दिया गया है और जस्ट सामने आपको यहाँ पर ये एक एलसीडी का पॉइंट दे दिया गया है, मतलब कि अंदर का इंटीरियर भी काफ़ी अच्छा है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर वास्तु के बारे में बात करें, जैसे कि सबसे पहले हमारा प्लॉट हम जानते हैं वेस्ट फेसिंग है। अब एंट्रेंस की बात करें तो वेस्ट फेसिंग में साउथ वेस्ट साइड से कभी भी आप लोगों को एंट्री नहीं देनी है, इधर साइड से आप लोग एंट्री दे सकते हैं। तो यहाँ की एंट्री ठीक है, बरामदा भी आपका करेक्ट है, कोई प्रॉब्लम नहीं है और लॉबी का एरिया भी आपका ठीक है। उसके बाद हम लोग आगे जाते हैं तो हमें एक यहाँ पर ये बेडरूम मिल जाता है जो कि मास्टर बेडरूम है। अब दोस्तों एक ही बेडरूम यहाँ पर बनाया गया है तो ये मास्टर बेडरूम ही रहेगा। अब साइज वगैरह काफ़ी अच्छा है। वेंटिलेशन की बात करें, फ्रंट में विंडो दी गई है, एलसीडी पॉइंट भी यहाँ पर दिया गया है। उसके बाद बेडरूम में आपको अटैच अलमीरा भी मिल जाती है, जिसकी वजह से हमारा बेडरूम काफ़ी लग्जरी हो जाता है। बात करते हैं वास्तु की, तो दोस्तों देख सकते हैं ये साउथ वेस्ट कॉर्नर में आपका बेडरूम है, तो वास्तु के अनुसार बिल्कुल परफेक्ट है। नेक्स्ट चलते हैं हम लोग आगे, तो हमें यहाँ पर मिल जाता है एक टॉयलेट। दोस्तों टॉयलेट जो है ये साउथ साइड में बनाया गया है, ठीक है। तो वैसे तो वास्तु के हिसाब से बिल्कुल करेक्ट है, लेकिन गलत कहाँ पे है वो भी अभी आगे बताऊंगा, ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले देखो साइज वगैरह भी देख सकते हो, साइज भी काफ़ी अच्छा दिया गया है। हम लोग अब आगे चलेंगे, यहाँ से लॉबी से आगे तो आपको ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में स्टेयरकेस मिल जाती है, vastu के अनुसार बिल्कुल ठीक है, लेकिन स्टेयरकेस दूसरे पॉइंट पर आपकी गलत भी है। क्यों गलत है? क्योंकि स्टेयरकेस बनाई गई है इधर नॉर्थ ईस्ट के कॉर्नर में, जो कि कभी नहीं होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, लेकिन अगर यहाँ पर आपको स्टेयरकेस बनानी है, जिन लोगों को ये प्लान अच्छा लगता है कि हाँ हम बनाना चाहते हैं, तो अगर यहाँ पर स्टेयरकेस बनाने की बात आती है, आप ऐसी सीढ़ियाँ बनाइएगा जिनमें वेट कम हो, लाइट वेट सीढ़ियाँ होनी चाहिए, तो वो चल जाती हैं। ठीक है, उसके बाद सीढ़ियों के नीचे ही आपको डाइनिंग एरिया मिल जाता है। कुछ लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि भैया सीढ़ियाँ भी है, डाइनिंग एरिया कैसे बन जाएगा। तो दोस्तों देखो, सीढ़ियाँ यहाँ से चढ़ते हुए यहाँ तक आ रही हैं, तो कहने का मतलब क्या है कि इतना पार्ट जो है सीढ़ियों का, मैं इसको थोड़ा रिफ्रेश कर लेता हूँ, आप लोगों को शायद अब समझ में, अच्छा अब समझ में आएगा क्लियरली आप लोगों को। देखिए यहाँ पे अभी क्या होगा कि ये जो सीढ़ियों का इतना पार्ट है ये घूम के ऊपर की तरफ में चला जाएगा, तो यहाँ पर जो जगह बचती है सीढ़ियों की वो बिल्कुल खाली रहेगी, जिसमें आपका डाइनिंग एरिया चल जाएगा। ठीक है, उसके बाद आप लोग आगे चलते हैं, यहाँ पर आपको मिलती है किचन। देखिए दोस्तों लग्जरी किचन बनाई गई है। देखो 750 स्क्वायर फीट में, ये ज़्यादा बड़ा प्लॉट नहीं है, लेकिन स्क्वायर फीट के हिसाब से लग्जरी वन बी एच के हमने Ghar Ka Naksha बनाया है, जिसमें हमने यू शेप की स्लैब डाली हुई है। अब बात करते हैं vastu की। किचन आपकी साउथ ईस्ट कॉर्नर में है, तो बिल्कुल परफेक्ट है। अब बात करें अंदर के इंटीरियर की भी, हमने दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखा है। देखो ईस्ट साइड में हमने गैस रखी है, vastu के हिसाब से बिल्कुल करेक्ट। नॉर्थ में आपकी सिंक दी गई है, ये भी करेक्ट, और साउथ साइड में आपका फ्रिज है, तो ये भी करेक्ट। अब दोस्तों एक चीज़ और, हमने यहाँ पर ये ईडी लिखा हुआ है, तो ईडी का मतलब होता है आपका एग्जिट डोर। ठीक है, यहाँ पर हमने बैक साइड में एक एग्जिट डोर दिया हुआ है क्लाइंट की ज़रूरतों को ध्यान में रखते हुए। दोस्तों एट द एंड बस एक ही चीज़ें आप लोगों से जानना चाहूँगा कि आप लोगों को नक्शा कैसा लगा। दोस्तों एक चीज़ और यहाँ पर बताना चाहूँगा, लास्ट रह गई है कि हमने टॉयलेट के बारे में बताया था। टॉयलेट हमारा साउथ में आ रहा है, वैसे तो सही है, लेकिन गलत है क्योंकि ये किचन के जस्ट बाजू में आ रहा है। तो ठीक है, इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। और दोस्तों इस नक्शे की pdf अगर आप लोग डाउनलोड करना चाहते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। और अगर आप लोगों को मुझसे अपने Ghar Ka Naksha बनवाना है, मेरी Contact Details भी आप लोगों के सामने है, आप लोग कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप कर सकते हो, आप लोग मुझे कॉल भी कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.